अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। रमज़ान मुबारक की पाँचवीं अफ़तारी आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और आज हमारे घर में ना आलू चने बन रहे थे, वो भी ख़ास फरमाइशी प्रोग्राम के तहत। लेकिन यह कि बनानी तो अफ़तारी में कुछ ना कुछ चाहिए, तो हमने कहा चलो ये बनाते हैं। तो वो ज़रा सिंपल से, जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं सिंपल से घर के स्पाइसेस ही हर जगह यूज़ करती हूँ, तो यहाँ भी मैंने वही किए। सबसे पहले मैंने चने डाले, फिर प्याज डाला, फिर हरी मिर्चें डाली, टमाटर डाला। उसके बाद मैं दूसरे जो स्पाइसेस होते हैं वो डालने शुरू किए। मैंने थोड़ी सी नमक, थोड़ी सी मिर्च और थोड़ा सा चाट मसाला, बल्कि मैंने मिर्च नहीं डाली, सिर्फ चाट मसाला डाला था और थोड़ी सी ग्रीन चटनी डाली थी, जो कि मतलब I think कि अच्छी लगनी थी। तो लेकिन आलू मैंने पहले नहीं डाले थे कि वो ज़्यादा मिक्स ना हो जाए, आलू मैंने बाद में डाले और उसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया। उसके बाद मैंने घर में बनाई थी ये ना इमली आलू बुखारे की चटनी, वो मैंने घर में ख़ुद बनाई थी। तो फिर मैंने थोड़ी सी वो भी ऐड की, मैंने कहा चलो यार टेस्ट उसका अच्छा आ जाएगा, तो मैंने वो थोड़ी सी डाली। और क्योंकि जो भी चीज़ हो उसको ज़रा कलरफुल अच्छी लगती है, तो मेरे पास फ्रोज़न ये ना कोरिएंडर पड़ा हुआ था, धनिया तो जो होता है ना वो मैंने बीच में डाल दिया उसके अंदर। तो उसके अंदर मैंने जो घर में चटनी बनाई थी वो डाली। वैसे मैंने फ़र्स्ट टाइम ना इमली आलू बुखारे की चटनी घर बनाई थी, वरना मैं नहीं बनाती, मिनिमम मैं नहीं बनाती, भाभी बनाती हैं या मम्मा वगैरह बनाते हैं, लेकिन ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ख़ुद बनाई थी, जो कि वैसे मुझे तो अच्छी लगी, पता नहीं सही बनी थी या नहीं बनी थी, लेकिन मुझे तो ठीक ही लगी। उसके बाद ये पकौड़े बनाए थे, जो आपको पता है मस्ट है हमारे घर में कि ये तो बनने ही होते हैं। तो फिर मैंने बैठ के बड़े आराम से मैंने वो पकौड़े वगैरह बनाए। कटलेट्स मैंने कल के बनाए हुए थे, वो भी आपको मैं आपके सामने मैंने बनाए थे, तो वो भी फ्राई करने थे, सिर्फ वो फ्राई किए। उसके बाद मैंने दस्तरखान लगाया, क्योंकि अफ़तारी में सिर्फ पाँच मिनट रह गए थे और दस्तरखान जो है वो लगाना रह गया था, तो फटाफट मैंने दस्तरखान लगाया और फिर हम सब ने बैठ के शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करके अल्लाह पाक की हर नेमत का शुक्र अदा करके अफ़तारी की। और आप सब लोग मेरी वीडियोस देखते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, कमेंट भी करते हैं, तो आप लोग कमेंट किया करें, सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें। और आप लोगों का प्यार मुझे जब मिलता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। बाकी अल्लाह पाक आप लोगों के लिए आसानियाँ पैदा फ़रमाएँ और हर एक की नेक दिल की तमन्ना वो पूरी करें। आमीन इलाही आमीन। और यह हमारी थी सारी अफ़तारी जो कि आज की थी, और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग की अफ़तारी भी बड़ी अच्छी गुजरी होगी।